देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड में क्या पूछा गया है। Give reasons for the following observations. The smell of hot sizzling food reaches you several meters away, but to get the smell from cold food you have to go close. इसने बोला जो गर्म खाने की खुशबू है काफ़ी दूर तक जाती है, बट अगर हमें cold food या ठंडे खाने की खुशबू लेनी होती है तो हमें उसके पास जाना होता है। ऐसा क्यों होता है जान लेते हैं। The rate of diffusion increases with increase in temperature. इसने बोला जो हवा में घुलने की शक्ति है वो कब हो जाती है तेज, जब उसमें टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है। तो जब टेम्परेचर इंक्रीज होगा तो डिफ्यूज़न भी क्या बढ़ जाएगा, डिफ्यूज़न जो होता है मिलने की जो शक्ति होती है हवा में वो होता है हमारा diffusion. Due to this increase in kinetic energy of solid particles diffuses in air. तो इससे क्या होता है, इससे हमारा काइनेटिक एनर्जी में इंक्रीज होता है। जब कोई खाना गर्म होता है तो काइनेटिक पार्टिकल्स जो होते हैं, जो उसके मोशन करने वाले पार्टिकल्स होते हैं, बहुत तेज घूमने लगते हैं और वो हवा में इधर उधर फैल जाते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है, हमें गर्म गर्म खाने की खुशबू जल्दी आती है। The kinetic energy of hot food particles is high as compare to cold food particles. तो काइनेटिक एनर्जी जो मोशन ऑफ पार्टिकल्स है किसके ज़्यादा होते हैं, वो हॉट फूड पार्टिकल्स के होते हैं as compare to cold food. तो ठंडे खाने में जो मोशन है, जो गैसेस पार्टिकल जो मोशन है, काइनेटिक एनर्जी है, उसकी कम होती है, जिसकी वजह से हमें उसके पास जाना पड़ता है सूंघने के लिए। So the smell of hot food reaches even at a distance, but the but to get the smell from cold food you have to go very close. तो इसमें यही कहा गया है कि इसलिए हमें वो खाने की खुशबू दूर से आ जाती है, क्योंकि इसमें जो मोशन काइनेटिक पार्टिकल्स है वो काफ़ी तेज़ मूव करते हैं, बहुत दूर तक जाते हैं। बट इसमें cold food में क्या होता है, वो ऐसा नहीं होता, हमें उसके पास जाना पड़ता है। इसके काइनेटिक पार्टिकल्स मोशन नहीं करते इतनी तेज़ जितनी तेज़ हमारे कौन करते हैं, हॉट टेम्परेचर वाले करते हैं। ठीक है, अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।